शुरू करी तो आज के इस video में हम compare करेंगे ऐसी दोनों स्मार्टफोन के बीच में जिन दोनों स्मार्टफोन ही अंडर ट्वेंटी थाउजेंड आपको मिलता है और दोनों स्मार्टफोन ही बहुत ही ज़्यादा वैल्यू को प्रोवाइड करता है। एक स्मार्टफोन का नाम है Realme x7, जो कि कुछ ही टाइम पहले Realme ने लॉन्च किया है और इस फोन के अंदर सबसे पहले MediaTek Dimensity eight hundred U का चिपसेट मिलता है जो कि फाइव जी के साथ आता है। और इसके साथ ही compare करेंगे moto g 5g के बीच में, जो कि मोटो जी की तरफ से आने वाला ट्वेंटी या ट्वेंटी टू थाउजेंड के अंदर फाइव जी स्मार्टफोन है। और आप अगर moto g 5g को कोई सेल में खरीदोगे तो आपको लगभग ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे ये फ़ोन अवेलेबल हो जाएगा। तो दोनों का अगर प्राइस को देखा जाए लगभग आपको सेम मिलता है। तो आज के इस video में हम compare करके बताएंगे दोनों में से कौन सा आपको बेस्ट मिलता है। तो आप अगर इस बारे में कुछ जानना चाहते हो इस video को एंड तक जरूर देखना। और video को शुरू करने से पहले इस video की लाइक टारगेट को रख लेते हैं। इस video का लाइक टारगेट है फिफ्टी, I hope आप लोग कंप्लीट कर दोगे। तो शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले दोनों स्मार्टफोन की डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से हम लोग शुरुआत करते हैं। जो Realme x7 है इसके अंदर आपको एक ग्लास की बॉडी मिलता है और साथ से इसका जो फ्रेम है ये आपको प्लास्टिक के अंदर मिलता है। पीछे की तरफ जब आपको लुक दिया गया है ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आए और आपको भी ज़्यादा पसंद आएगा। और इसका जो कैमरा की कटआउट है ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आए, कलर भी आपको बहुत ही अच्छा मिलता है। लेकिन अगर हम बात करूँ moto g 5g के बारे में, इसका बिल्ड क्वालिटी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं मिलता है क्योंकि इसके अंदर आपको प्लास्टिक का बैक मिलता है और फ्रेम भी आपको प्लास्टिक के अंदर मिलता है। प्लास्टिक बैग से मुझे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन इसका जो प्लास्टिक का बैग है ये दिखने में उतना ज़्यादा आपको अच्छा देखने को नहीं मिलता है। और पीछे आपको थ्री रेयर कैमरा मिलता है और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है ये आपको रेयर माउंटेन किया गया है। तो देखा जाए इसका बिल्ड क्वालिटी थोड़ा सा चीप फील ज़रूर आएगा आप जब इस फ़ोन को हाथ में होल्ड करोगे तो। अगर compare किया जाए Realme x7 में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलता है। बात करें दोनों का लुक के बारे में, जो Realme x7 है इसके अंदर आपको एक पंच होल की डिस्प्ले मिलता है जो कि टॉप लेफ्ट कॉर्नर में है और इसके साथ ही स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको मिलते हैं eighty two point six percent की। लेकिन अगर हम बात करूँ moto g 5g के बारे में, इसके अंदर भी पंच होल का डिस्प्ले मिलता है जो कि मिडिल के अंदर मिलता है और इसके अंदर आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो दिया गया है eighty seven point six percent की। तो दोनों का अगर compare किया जाए बॉडी रेशियो आपको बेटर मिलता है moto g 5g और moto g 5g का लुक भी मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। लेकिन अगर दोनों को एक साथ compare किया जाए तो एक बिल्ड क्वालिटी में आगे निकल जाता है Realme और लुक में आगे निकल जाता है मोटो जी। बात कर लेते हैं दोनों का फुल स्पेक्स के बारे में। जो Realme x7 है इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले मिलता है ये आपको मिलता है सिक्स पॉइंट फोर फोर इंचज़ का, आपको एक फुल एच डी एमोलेड का स्क्रीन दिया गया है जिसके अंदर आपको कॉर्निया ग्लास के प्रोटेक्शन मिलते हैं। लेकिन कौन सा प्रोटेक्शन यूज़ किया गया इसके बारे में अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है।
इसके अंदर आपको PPI आपको मिलता है 411 का। तो देखा जाए इसका डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है। लेकिन मोटो जी 5G के अंदर आपको 6.7 इंच का आपको एक full H D I P S L E D का स्क्रीन मिलता है, जिसके अंदर आपको PPI आपको मिलता है 399 का। तो देखा जाए ये जो PPI मिलता है ये उतना ज़्यादा अच्छा नहीं मिलता है एज compare Realme x7। और Realme x7 के अंदर आपको एमोलेड का स्क्रीन मिलता है जो कि I P S L E D कभी भी मैच नहीं कर सकता है। तो अगर डिस्प्ले को क्वालिटी को देखा जाए Realme x7 आगे निकल जाता है। बात करें दोनों का चिपसेट के बारे में, और इसमें बहुत ही ज़्यादा अंतर मिल जाता है। जो Realme x7 है इसके अंदर आपको MediaTek Dimensity 800U का चिपसेट दिया गया है और ये चिपसेट भी बहुत ही ज़्यादा तगड़ा मिलता है। इसकी अगर हम बात करूँ अंतुतु के बारे में तो आपको समझने में आसानी होगा। इसका अंतुतु निकल के आया 3,18,000 के आसपास। और जो Motorola G 5G है इसके अंदर है Qualcomm Snapdragon 750G का चिपसेट दिया गया जो कि 8 nm की फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी के अंदर मिलता है। और इसके अंदर अंतु निकल के है 3,12,000 के आसपास। तो अंतुतु के मामले में और आपको चिपसेट के मामले में आपको MediaTek Dimensity 800U आगे निकल जाता है, यानी कि Realme x7। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा GPU के मामले में है, इसमें आपको moto g 5g आगे निकल जाता है क्योंकि इसके अंदर जो चिपसेट दिया गया है इसके अंदर एड्रीनो का 619 का GPU use किया गया है। तो GPU के मामले में आगे निकल जाता है मोटोरोला और आपको गेमिंग या आपको जो चिपसेट है इसकी परफॉर्मेंस में आगे निकल जाता है Realme। बात करें दोनों का कैमरा के बारे में, Realme x7 के अंदर 4 एयर कैमरा मिलता है जिसके अंदर 64 MP का मेन कैमरा है, 8 MP, 8 MP और 2 MP का 4 कैमरा मिलता है। 4K आप 30 FPS तक निकल सकते हो, फुल HD आप 60 FPS के अंदर निकल सकते हो। इसके अंदर EIS का सपोर्ट मिलता है। बात कर लें Motorola G 5G के बारे में, इसके अंदर 3 रेयर कैमरा मिलता है जिसके अंदर मेन कैमरा 48 MP, उसके साथ ही 8 MP और 2 MP का 4 रेयर कैमरा मिलता है। 4K आप 30 FPS तक निकल सकते हो, या इसका आपको सपोर्ट मिलता है। तो दोनों को अगर compare करें, एक एडिशनल आपको सेंसर ज़्यादा अच्छा मिलता है Realme x7 के अंदर, और दोनों को अगर compare करें मेगापिक्सल भी आपको ज़्यादा अच्छा मिलता है। तो मेगापिक्सल ज़्यादा होने के मामले में जो डिटेल होगा ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है Realme x7 के अंदर। बात करें दोनों का फ्रंट फेसिंग कैमरा के बारे में, जो Realme x7 है इसके अंदर 32 MP का फ्रंट कैमरा मिलता है जिसके अंदर आप फुल HD 30 FPS तक निकल सकते हो या इसका सपोर्ट फ्रंट के अंदर मिलता है। लेकिन Motorola G 5G के अंदर आपको 16 MP का कैमरा मिलता है जिसके अंदर आप फुल HD 30 FPS तक निकल सकते हो, लेकिन या इसका सपोर्ट नहीं मिलता है। तो एक एडिशनल फीचर Realme x7 के अंदर आपको देखने को मिलता है। बात करें दोनों का बैटरी के बारे में, जो Realme x7 है इसके अंदर 4300 mAh का बैटरी मिलता है, लेकिन इसके अंदर 65 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है जो कि 33 मिनट के अंदर 0 टू 100% चार्ज कर देगा। तो देखा जाए इसका चार्जिंग कैपेसिटी भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है और चार्जिंग स्पीड भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है। Motorola G 5G के अंदर 5000 थाउज़ेंड एम एच का बैटरी मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा तो मिलता है, लेकिन उसके साथ ही 25 वाट का फास्ट चार्जर का टेक्नोलॉजी मिलता है। तो इसके अंदर नहीं बताया गया कितना मिनट के अंदर ये zero to hundred percent charge कर देगा। तो मुझे लगता है एक से डेढ़ घंटे के अंदर zero to hundred percent charge कर देगा। तो ज़्यादा कैपेसिटी भी आपको नहीं मिलता है, सेवन हंड्रेड की कैपेसिटी ज़्यादा मिलता है। लेकिन फास्ट चार्जर को आप अगर देखोगे Realme x7 में बहुत ही ज़्यादा आगे निकल जाता है। तो दोनों को अगर compare किया जाए बहुत ही ज़्यादा आगे निकल जाता है Realme x7। इसके अंदर आपको 5G मिलता है, चिपसेट भी अच्छा मिलता है, डिस्प्ले क्वालिटी भी अच्छा मिलता है, बिल्ड क्वालिटी भी आपको अच्छा मिलता है। Realme की जो यूआई है ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। लेकिन Motorola G 5G के अंदर आपको मिलता है, अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिलता है, जो कि और भी ज़्यादा अच्छा है। दोनों को एक और compare अगर किया जाए, दोनों का जो three point five M M audio jack है ये सभी के लिए महत्वपूर्ण नहीं होता है, किसी किसी को लिए महत्वपूर्ण होता है। तो जो Realme x7 है इसके अंदर three point five M M audio jack आपको नहीं मिलता है, लेकिन Motorola G 5G के अंदर थ्री पॉइंट फाइव एम एम का ऑडियो जैक मिलता है। तो आपके लिए ये डिसाइडिंग फैक्टर हो भी सकता है, ये नहीं भी हो सकता है। तो मैंने ये बता दिया, मेरे लगता था कि इसको उतना चाहिए था। दोनों को अगर compare किया जाए तो मैं आपको एडिशनल कुछ फीचर के बारे में बात करना चाहूँगा। जो Realme x7 है इसमें आपको 2000 के आपको बचत भी होगा, उसके साथ ही ये जो फ़ोन है ये आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है। Motorola G 5G के बारे में अगर बात किया जाए, ये फ़ोन आपको 21 या 22,000 अराउंड आपको मिलता है नॉर्मली, और जब सेल आता है तो ये 29,000 अराउंड मिलता है। तो दोनों को अगर compare किया जाए Realme x7 बहुत ही ज़्यादा आगे निकल जाता है। और ये जो Realme x7 smartphone है ना, ये स्मार्टफोन को आप दो तीन अगर वेट कर सकते हो, 15 डेज 30 डेज, तो आप इस फ़ोन को परचेस कर सकते हो और आपके लिए ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी फ़ोन यही होगा। आपको इस बारे में क्या लगता है आप ज़रूर से नीचे कमेंट करना। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करना और जाते आते ज़रूर से कमेंट करके जाना दोनों में से कौन सा आप परचेस करने की मन बना चुके हो। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video पर, तब तक के लिए बाय बाय।